Hello Dosto, Mera Naam Hai Naved और TechNav यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। यहाँ मैं unboxing review tips and trick जैसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। आप लोग चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबा लेना ताकि मेरे इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि refurbished phone क्या होते हैं। अगर आपका बजट कम है और आप एक refurbished phone लेना चाह रहे हैं या सेकंड हैंड फ़ोन लेना चाह रहे हैं और आप अभी कंफ्यूज हैं कि कौन सा फ़ोन लेना ज़्यादा बेटर है, तो इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा कि आपको सेकंड हैंड फ़ोन लेना चाहिए, यूज्ड फ़ोन लेना चाहिए या फिर एक refurbished phone परचेस करना चाहिए। ये भी बताऊंगा अगर आप एक refurbished phone परचेस करना चाह रहे हैं तो उसे कौन सी वेबसाइट से ले सकते हैं, अपने पैसे बचा सकते हैं और सेविंग अच्छी खासी कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि refurbished phone क्या होते हैं। अब देखिए, मैंने एक फ़्लिपकार्ट से फ़ोन परचेस किया है पैंतीस हज़ार रुपये का iPhone, मान लीजिए, ठीक है। अब मैंने उसे आठ दिन यूज़ करा, आठ दिन यूज़ करने के बाद क्या करा, मैंने उसे रिटर्न कर दिया। वो जो दस दिन की रिप्लेसमेंट वारंटी मिली थी, सॉरी रिटर्न पॉलिसी जो थी उसकी दस दिन की, उसके चलते मैंने उसे वापस कर दिया है फ़्लिपकार्ट को। अब फ़्लिपकार्ट क्या करेगा, वो तो फ़्लिपकार्ट के पास खुला हुआ फ़ोन मिला, फ़्लिपकार्ट उसे दोबारा किसी को तो नए में बेच नहीं सकता, तो वैसे में क्या करेगा, उसे refurbished में बेच देगा। एक एग्जाम्पल ये हो गया। या फिर एक एग्जाम्पल ये ले लीजिए कि आप एक iPhone यूज़ कर रहे हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है, आप सर्विस सेंटर पर जाते हैं, वो फ़ोन उन्हें देते हैं और किसी कारणवश वो फ़ोन आपका रिपेयर होकर नहीं मिलता है, आपको उसके बदले दूसरा मिल गया, तो एप्पल क्या करेगा, उस फ़ोन को जो है नए में तो बेच नहीं सकता, वो रिपेयर रिपेयर करके उसे refurbished में बेच देगा कम पैसों में। एक एग्जाम्पल ये भी समझ सकते हैं आप। एक ये कि अगर आप अपने फ़ोन को एक्सचेंज कर रहे हैं, फ़ोन को एक्सचेंज करके आपने दूसरा फ़ोन ले लिया है, तो वो भी उनके पास फ़ोन पहुंच गया, वो उस फ़ोन को नए में तो बेच नहीं सकते हैं, उसमें जो भी प्रॉब्लम आ रही होगी वो उसे फिक्स करके उसे भी रिफर्बिश में वो बेच देंगे। एक एग्जांपल ये हो। तो आप लोग अभी ये तो समझ गए होंगे कि refurbished phone क्या होते हैं। Refurbished phone में कोई ऐसा नहीं है कि आप परचेज़ कर रहे हैं उसमें आपको कोई प्रॉब्लम मिलती है। अगर उस फ़ोन में कोई प्रॉब्लम होती है तो वो लोग उसे पहले से ही फिक्स कर देते हैं, उसे ठीक करके ही उसे बेचते हैं, क्योंकि वो लोग आपको दस दिन की रिप्लेसमेंट वारंटी भी देते हैं। अगर आपके पास कोई फ़ोन आता है उसमें कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप उसे दस दिन की जो रिप्लेसमेंट वारंटी मिली है आपको, उसके चलते आप उसे वापस कर सकते हैं। अब देखिए, बात करते हैं कि आपको एक यूज्ड फ़ोन ख़रीदना चाहिए या एक refurbished फ़ोन ख़रीदना चाहिए। देखिए, पैसों की सबसे पहले बात करें तो पैसे दोनों के सेम रहेंगे। अगर आप मान लीजिए एग्जांपल, अगर आप iPhone 6s खरीद रहे हैं चौंसठ जी बी वाला, तो वो भी आपको नया, अगर आप सेकेंड हैंड ख़रीद रहे हैं तो वो बंदा भी आपको चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार या तेरह हज़ार के आसपास में देगा। अगर आप एक refurbished phone ले रहे हैं तो वो भी आपको लगभग तेरह, चौदह या पंद्रह तक में मिल जाएगा, सेम सिक्स एस चौंसठ जी बी। अब यहाँ आप खुद डिसाइड करिए कि आपको फ़ायदा किससे होगा। देखिए, अगर आप एक refurbished phone लेंगे तो यहाँ आपको टेन डेज़ की वारंटी मिलेगी कि अगर दस दिन में कोई भी फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही हो तो आप फ़ोन को बदल सकते हैं, भेज सकते हैं वापस उसे। ट्वेल्व मंथ या सिक्स मंथ की सेलर या फिर ब्रांड वारंटी भी आपको मिल जाएगी refurbished phone में। तो जिससे कि अगर आपके फ़ोन में छः महीने या बारह महीने में कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो वो भी आप जो है चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं, अपनी वारंटी जो है वो उस पर क्लेम कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक सेकंड हैंड फ़ोन परचेज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर वो बंदा आपको कोई गारंटी नहीं देगा, यहाँ तक कि वो आपको सात दिन या आठ दिन की भी वारंटी नहीं देगा कि अगर आपको सात दिन या आठ दिन यूज़ करने में कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो वापस कर दें, क्योंकि अगर आपने एक बार उसे पैसे दे दिए तो वो उसकी जेब में चले गए, फिर आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम आएगी वो आप खुद देखेंगे, उसकी कोई गारंटी नहीं होगी। तो देखिए मेरे हिसाब से अगर मैं बताऊं तो refurbished फ़ोन लेना ज़्यादा ठीक है, क्योंकि refurbished फ़ोन में दस दिन की वारंटी मिल जाती है रिप्लेसमेंट। अगर फ़ोन में कोई भी फॉल्ट आ रहा हो तो वापस कर दो, या फ़ोन में कोई फॉल्ट नहीं आया और काफ़ी टाइम बाद छः महीने यूज़ करने के बाद कोई फॉल्ट आ रहा है तो आपको देखिए बारह महीने की या फिर छः महीने की रिप्लेसमेंट वारंटी वारंटी आपको मिलती है। रिप्लेसमेंट नहीं, खाली आपको वारंटी मिलती है, वो लोग उसे रिप्लेस रिपेयर करा के देंगे अगर छः महीने या बारह महीने के बीच में कोई प्रॉब्लम आ रही हो। अब देखिए मैंने refurbished फ़ोन मंगाए हैं आई इस पे से फ्लिप टू गुड से, कितने मंगाए हैं? तीन, एक दो सिक्स एस मंगाए हैं मैंने और एक सिक्स iPhone 6 मंगा चुका हूँ। तो मुझे इतना एक्सपीरियंस है कि जो फ़ोन आते हैं वो कैसे होते हैं और उसमें क्या प्रॉब्लम आती है या नहीं आती है। देखिए जो मैंने फ़ोन मंगाए हैं टू गुड डॉट कॉम से, मैं आपको टू गुड ही सजेस्ट करूँगा कि आप लोग अगर फ़ोन परचेज़ करें तो टू गुड से करें, और पैसे कैसे बचा सकते हैं वो भी बताऊँगा। देखिए मैंने जो तीन फ़ोन मंगा चुका हूँ मैं iPhone refurbish too good dot com से, एक iPhone 6, एक iPhone 6s और दूसरा भी आई तीसरा भी iPhone 6s, ठीक है। अब तक मुझे उन फ़ोनों में कोई भी फॉल्ट देखने को नहीं मिला, कोई भी दिक्कत नहीं आई है। और जिसमें से दो फ़ोन तो मैं अब भी चल रहे हैं, एक फ़ोन मैं बेच चुका हूँ, उसे मैंने बेच दिया था, थोड़ी प्रॉब्लम आ गई थी पैसों की। देखिए अगर आप ख़रीदना चाह रहे हैं तो आप टू गुड से ख़रीद सकते हैं refurbished फ़ोन। पैसे आप कैसे बचा सकते हैं, मान लीजिए आपको iPhone 6s ख़रीदना है, आपने too good dot com website खोली, वहाँ आपने iPhone सर्च कर लिए, वहाँ iPhone 6s सारे ही आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन आपको अब करना क्या है, वहाँ आप देखेंगे कि एक मान लीजिए पंद्रह हज़ार का एक iPhone 6s आपको मिल रहा है चौंसठ जी बी, ठीक है, कंडीशन उसकी क्या है, वेरी गुड। अब आप नीचे करके थोड़ा आएंगे, आपको वहाँ पर भी वहाँ पर भी एक iPhone 6s मिल रहा है, उस वो भी पंद्रह हज़ार का है, लेकिन उसकी कंडीशन जो है वो आपको सुपर मिल रही। तो आप देखिए सुपर वाला परचेज़ कर लिएगा, या फिर आप नीचे जब आएंगे और कहीं देखेंगे तो वहाँ ऐसा नहीं है कि एक ही iPhone 6s वहाँ काफ़ी सारे iPhone 6s होंगे और एक ही सेलर के होंगे। और वहाँ पैसों में क्या हेर फेर होगी कि आपको एक फ़ोन मिल रहा होगा पंद्रह हज़ार में एक सौ अट्ठाईस जी बी, और नीचे आप आएंगे तो वहाँ पर आपको मिल रहा होगा वही फ़ोन एक सौ अट्ठाईस जी बी चौदह हज़ार में या साढ़े तेरह हज़ार में भी मिलता होगा। तो देखिए ऐसा होता है कि कहीं ऊपर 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 जो आप, जब आप टू गुड खोलेंगे तो ऊपर वाली साइड में जो ऐड जितने भी आएंगे फ़ोन आएंगे सॉरी, वो सारे पे प्राइस ज़्यादा होंगे। लेकिन जब आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे वाली आगे नीचे आकर देखेंगे तो आपको उससे अच्छे फ़ोन मिलेंगे, उससे ज़्यादा स्टोरेज वाले मिलेंगे और उससे कम में मिलेंगे वही फ़ोन और सेम सेलर। ऐसा पता नहीं क्यों होता है, लेकिन आपको इस बात का फ़ायदा उठाना चाहिए। मुझे पहले नहीं पता था, जब देखिए जब मुझे ख़रीदना था तो मैंने क्या किया, मैंने टू गुड खोला और जो सबसे ऊपर सिक्स एस आया वो परचेज़ कर लिया तुरंत। मैंने नीचे जाकर नहीं देखा, वही मुझे मैंने देखा वो पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे का था, मैंने तुरंत ही परचेज़ कर लिया। आपको ये गलती नहीं करना। आपको देखिए कैसे ख़रीदना है, आप टू गुड डॉट कॉम पर जाएंगे, वहाँ आप आराम से तसल्ली से पहले अपना डिसाइड कर लें आप, पहले आपको फ़ोन कौन सा परचेज़ करना है। आप मान लीजिए आपको सिक्स एस लेना है तो आप पहले सारे सिक्स एस देखेंगे कौन सा कितने का मिल रहा है। अब देखिए कंडीशन वहाँ पर कई सारी होंगी, जैसे सुपर कंडीशन होगी, ओके कंडीशन होगी, गुड कंडीशन होगी, एक वेरी गुड होगी। मैं आपको यही कहूँगा कि आप अगर परचेज़ कर रहे हैं refurbished फ़ोन तो सुपर कंडीशन में ही लें, इसके सिवाय किसी और कंडीशन पे ना जाएँ। हाँ, एक बार को आप वेरी गुड कंडीशन ले सकते हैं, लेकिन इससे नीचे आप ना आएँ। आपको सुपर भी या वेरी गुड कंडीशन में ही डील करनी है। और आप फ़ोन देखते ही तुरंत परचेस ना करें, एक दो दिन का वेट भी कर लें, ऊपर नीचे करके आराम से सारे फ़ोन चेक कर लें। वहाँ ज़्यादा फ़ोन नहीं होते हैं पड़े हुए, हो सकता है आपको बहुत ही कम में फ़ोन मिल जाए वहाँ पर। बाकी अगर कोई दिक्कत आपको आ रही हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछना, मैं रिप्लाई करूँगा। और यार इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना। कोई भी प्रॉब्लम हो तो भी कमेंट करके पूछ लेना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।